आजल प्रदेश विधानसभा मौनसून सेशन का आज आठवा दिन है 27 अगस से शुरू हुआ मौनसून सत्र 9 सितंबर को खतम होगा मतलब अब सिर्फ 2 दिन ही बाकी है ऐसे में आज प्रशुनकाल के दोरान सबसे पहले रुंधी शर्मा का नई संस्थानों पर पूछे गए सवालों की गुण सुनाई देगी इसके बाद सुदर्शुन शर्मा के राजस्वे विभाग से संबंदित 11 मौरूशी को लेकर पूछे गए सवाल पर सदन में चर्चा होगी वहीं अजया सोलंकी ने डेवलप्मेंट प्लान से संबंदित सवाल पूछा है वही रीना कप्षिप ने रिक्त पद को लेकर सवाल किया है जिस पर सदन में आज चर्चा होगी वहीं बीते दिन अयोग गेठर आए गए विधायकों की पेंशन रोकने का प्रस्ताव विधान सभा विपास हो गया है इस विधेक के दाइरे में इस साल कॉंग्रेस से बागी होने वाले 6 विधायक भी आएंगे जिन्होंने सुकु सरकार के खिलाफ मोचा खोला था और पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे इसे लेकर भी सदन में हंगामा देखने को मिल सकता है बाइश